कि अब अब अभलो है अज मैं बताऊंगी आलो की किस तरह से लगाते हैं यानी कोलकस या इंग्लिश में कहते हैं तो इसको किस तरह से लगा सकते हो घर पे इसके बारे में बताऊंगी देखिए उसका पोधा देखिए इस तरह से होता है तो इसको घर पे किस तरह से कर सकते हो इसको बताऊँगी तो देखिए अलू की इस तरह से होता है तो इसको किस तरह से लगाओगे मैं बताओंगी पुरा प्रोसेस फार्श लास तक आप देखोगी तब भी बता चलेगा देखिए तो पहले मीटी में इस तरह से गड़ा कर लेना इस तरह से मीटी को गड़ा कर लेना और देखिए यहां पर मैंने राजसाहिनी के खाद यूज किया है इस तरह से और उसके बार उसको बीच बीच में इस तरह से लगाना है यह इस तरह से बोता है तो इसको एक-एक करके लगाना है इस तरह से तो देखिए मैंने यह खाद लिया है और उसका बीच में में लगाऊंगी तो यह वला उपर लगाना देखिए इस तरह से इस तरह से बीच-बीच में देना खाद की बीच में देखिए आप लोग को थोड़ी से ध्यान देना पड़ेगा इस वाला को उपवाल लगाना इसको नुचिरी लगाना इस तरा से इस तरा से किसारी किसारी लगाले ना इसकी बाद मिती धांते ना इस तरा से इस तरा से मीटी धांक लिए न इसका उपर भी हीडी भी दे सकते हो आप लोग नहीं दोगी ब्री चलेगा तो देखिए इस तरा और दोस दिन के बाद इस तरह से हो गया है निकल आया है और उसके बाद दिन風 तो हो गया है चाहिए है हो चुका है कि देखिए 15 दिन में इतना हुआ है कि देखिए यह इतना बड़ा हो गया है इसको भी खाते हैं इसको भी खाते हैं और अलुकी को भी खाते हैं देखिए यह इसको निकाल के अभी मैं दिखाऊंगी यहां पर है बहुत सब्सक्राइब पो पुपिए सब्सक्राइब कि देखिए मैंने इसको निकालके दिखा रही हूँ मैंने एक लड़ा था कितना सारे हुआ है और भी ज़्यादा था देखिए इस तरह से इसको करते हैं तो देखिए फ्रेंज मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शैयर भी कीजिएगा तो मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू